हेलो फ्रेंज, CAC ने रेलवे टिकट बुकिंग का नया सर्विस लॉंच गया है इस सर्विस में अभी प्रवलम आ रहा है रजिस्टर मॉबाइल और जीमेल आईडी का किसी भेली का मॉबाइल नमबर चेंज हो गया है या बंद हो गया है या सीम खो गया है रजिस्टर जीमेल आईडी यूज नहीं कर रहा है और टिपी प्रवलम तो उस प्रवलम को कैसे सॉल करना है इस वीडियो में दिखाएंगे मॉबाइल नमबर और जीमेल आईडी चेंज करने के लिए इस वेबसाइड में आना है IRCTC Agent Registration वेबसाइड में इस वेबसाइड को CAC Portal से सार्च करना है यहां से सार्च करना है टाइप करना है IRCTC Registration IRCTC टाइप करने के बाद सर्विस आ गया है IRCTC Registration इसको अपेन करना है IRCTC Agent Registration सर्विस अपेन हो गया है यहीं से mobile number और email ID चेंज करना है चेंज करने के लिए new registration में किलिक करना है अपना CAC ID से login करना है IRCTC service CAC से login हो गया है value details अपना details यहां पर देख सकते हैं अपना details देख के proceed करना है Dear value you have already registered इस pop-up को ok कर देना है mobile number और email ID चेंज करने के लिए नीचे आना है mobile email अपडेट करने के लिए नीचे वाला सर्विस है update mobile number and email of value for new B2B portal railway ticket booking का नया website का link भी दिया हुआ है trainbooking.caccloud.in click here में click करना है यहां से अपना mobile number और email ID अपडेट करना है CAC ID यहां पर अपना CAC ID देख सकते हैं B2B IRCTC agent ID यहां पर नया agent ID देख सकते हैं पहले जिस mobile number को register किये थे उस mobile number को यहां पर देख सकते हैं register Gmail ID यहां पर देख सकते हैं mobile number और email ID दोनों में से जो भी अपडेट करना है एक एक करके अपडेट करना है mobile number change करने के लिए इस mobile number को हटाना है और नया mobile number fill करना है और इस capture को यहाँ पर fill करना है और update mobile में क्लिक करना है ध्यान रखना है जो mobile number register किजिएगा वो mobile number पहले से IRCTC में register ना हो यहाँ पर mobile number change करने का pop-up आएगा अगर mobile number पहले से IRCTC में register रहेगा तो error आएगा और अगर register नहीं है तो mobile number update successfully इसका pop up आएगा ओके कर देना है अपका mobile number change हो जाएगा इसी तरह email id को भी change करना है नया email id फिल करना है capture फिल करना है और update email में क्लिक करना है फिर से pop up आएगा उसी तरह अगर पहले से register है email id तो error आएगा अगर अगर register नहीं है तो successfully change email id इसका pop up आएगा उसको ok कर देना है ये सब करने के बाद mobile number और email id तुरंत change हो जाएगा तो इसी process से आपको mobile number और email id चेंज करना है मैं अभी change नहीं कर रहा हूँ मेरा mobile number और email id एक्टीव है thanks for watching वीडियो पसंद आए तो like करें और channel में न्यू है तो please channel को subscribe करें bell icon जोरू दबाएं और all में प्रेस करें ताकि इस channel में जब भी new update आए नोड़ीपी किस्टन आप तक पहले पहुचे तो मिलते हैं next video में